हेलो गाइज वेलकम बैक तो माई न्यूए एपिसोर्ड और मैं आपका दोस्तें दोस अभी शेख कुमार और आप देख रहे हैं अभी विलॉग जोन तो एक बार फिर आपका वेलकम है हमारे नई जंगल सफारी में और आप देख सकते हैं इस विलॉग की खुरबात कर रहे ह हम विजरानी रेंज से विजरानी गेट पर गाज हम आपको लेके चलते हैं फिर एक बार इस खुब्सूरत और घने जंगल की जंगल सफारी पर जो की शुरुबात हो रही है हमारी आम डंडा गेट से और सबसे पहले बात करते हैं मौसम की तो मौसम आज बिल्कुल खुला हुआ है और धूप खिली विए जबर्जस्त तो चलते हैं और देखते हैं क्या दिखता है आज क्या है नतीम में वैसे दिखने के चांसे काफी बढ़ चुके हैं क्योंकि घर्मियों में ही ज्यादा साइटिंग होती है जाड़ों में ज्यादा तर वाइड लाइफ अंदर घने जंगल की और निकल जाती है एक एक दो महीने दिखना मुश्किल हो जाता है पर यह जो मौसम है यह है पीक टाइम वाइड लाइफ देखने का क्योंकि ज्यादा तर प्यास और गर्मी के कारण वाइड लाइफ निकलती है बाहर की और और जादी है वाटर बॉड़ी की और यह रिवर साइट जहां पर आपको ज्यादा चांसे होते हैं वाइड लाइफ साइटिंग के और चलते हैं और देखते हैं क्या है मूमेंट क्या है क्या है क्या है क्या है कर दी जंगल के में तो साफ सभाई और डिफाइड एरा अंदर तक में को किलिया चकफ दो सुथ अंदर तक आप किलिया राइटिंग देख सकते हैं डिफाइड एरा में तो साफ झाले किलिया बाइड प्रणिपल्वा सुख दो दो सिर्वाइड और तक में को किलिया राइड अंदर में दो किलिया वहाईड जो स कुछ the लटाइड लगी जो पार, तक में एराइड हो। कि दोस्तों इदर की साइड कड़ा है स्पॉर्ट डियर और जो पीछे की साइड पता नहीं क्या मोड़के देख रहा है तो आप देख सकते हैं अपनी गर्दन पूरी पीछे तक मोड़ ली और यह बिल्कुल अलर्ड यह हमाई तरह पी देख रहा है और यह हमसे बहुत ही करीब है बहुत पास में है यह काफी अलर्ड दिख रहा है हो सकता है यहां कुछ टाइगर या लेपर्ड की मुव्मेंट हो और एक और इसका साथ ही निकल के आया यह देखिए इधर की साइड एक और इसका छोटा सा बेबी आगे चलते हैं आगे के और दोस्तों यह एरिया टाइगर का एरिया है और यहां लगा हुआ रेड मार्क यहां रुकना रात में ज्यादा सेफ नहीं है तो इसलिए लगा रखें जगे जगे पूर्ट यहां लिखाया है स्पीड 40 किलोमेटर अपनी स्पीड को आप 40 किलोमेटर फ़रार रखें और फिर भी लोग नहीं मानते और बहाते अंदर दुन गोट नेक्टेर साफ सुन्दक तो बहात आना ही बहाती जमके कि अपनी से भी निकल के स्पॉर्टेट लिए अस्वासामट लिए रातर से है तो क्या होगा लोगे जगकर और वो पढ़कता आप पास दिफारी कि अधर कि अधर कि अधर कि अधर कि अधर की साइड आप कर सकते हैं एलिफेंट साफारी और अधर की साइड है कैमिल राइड इदर की साइड बैठें डेर साइड लंगूर और इदर की साइड है कुछ स्पॉर्टेड डियर यह भागा और इदर बीच में बैठा है एक लंगूर का बच्चा छोटा सा दोस्तों एकी फ्रेम में दोनों चीजे इस पॉर्टेड डियर और कुछ लंगूर और उदर की साइड पुर्टेड डियर अलर्ट यह भागे हो सकता है उदर की साइड कोई टाइगर या लेपर्ड की मूव्मेंट हो यह बिल्कुल अलर्ट चलते हैं आगे की ओर दोस्तों इदर की साइड है गिर्जिया गेट और हम जा रहे हैं गिर्जिया मंदिर की ओर इदर खेलना है कुछ बच्चे और इदर टाइगर के इलाके में आते हुए कुछ लोग बैदल ही कि अदाइब कुछ या कुछ्छ करता है याल काल अद्वार्ट याल आफ बुड़ है साणक शोय है तंक कर रहना है रहनी साथ किसे सायड़ Cantonese किस्क्सना प्रेंध बिंदी खिर स्करण कर मृच्छ कि नाकाथ कि अधिया मंदिर की गोड से राउज कर पावरी पाई दिया तो दोस्तों मिलते हैं आप से नेक्स ब्लॉग में तब तक के लिए गुट बाए और अगर अभी अमारे जैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर ले ऐसी सुन्दा सुन्दा वीडियो आपके लिए जाते रहें मिलते आशन एक्स ब्लॉग में तब तक के लिए गुट बाए